हाय फ्रेंड्स, मैं शहजाद अपना यूट्यूब चैनल informationtech में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं, अगर आप internet banking यूज करते हैं State Bank का, तो ईमेल आईडी कैसे अपडेट करते हैं। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे मेरे पास गूगल क्रोम है तो गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही ओपन करेंगे इसका इंटरफेस ऐसा शो करेगा। इसमें आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है SBI online. Type करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर में जो वेबसाइट शो कर रहा है उसमें क्लिक करना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे। जैसे ही क्लिक करेंगे इसमें लॉगिन का ऑप्शन आएगा पर्सनल बैंकिंग में। उसके बाद कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करना है। इसमें यूजर आईडी और पासवर्ड डालना है, तो मैं एक डाल देता हूँ यूजर आईडी पासवर्ड। आईडी और पासवर्ड डालने के बाद डायरेक्टली आपको कैप्चा को फिल करना है, तो मैं कैप्चा फिल कर लिया हूँ। डायरेक्टली लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे सबसे पहले शो कर रहा है I want to update remind me later. ये ईमेल आईडी इसमें अपडेट नहीं हुआ है इसलिए शो कर रहा है, तो यहाँ पे रिमाइंड मी लेटर कर देता हूँ। यहाँ से आप बैलेंस चेक कर सकते हैं, क्लिक here to balance पे। उसके बाद यहाँ पे अगर ट्रांजैक्शन देखना है तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन भी देख सकते हैं, लास्ट टेन ट्रांजैक्शन इसमें आपको पूरा देखने को मिलेगा। हमको ईमेल आईडी अपडेट करना है तो डायरेक्टली आपको ये थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और माय अकाउंट एंड प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। करने के बाद आपको नीचे में प्रोफाइल का एक सेक्शन आएगा, उस प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे एक बार और सेक्शन आएगा पर्सनल डिटेल एंड मोबाइल का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको एक प्रोफाइल पासवर्ड क्रिएट करना होता है। जब internet banking आपको दिया गया होगा स्टेट बैंक के द्वारा, तो आपको एक पासवर्ड दिया जाता है और एक प्रोफाइल पासवर्ड दिया जाता है। तो यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड डालने के बाद डायरेक्टली सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपको ऐसा इंटरफेस शो करेगा, डिस्प्ले नेम, ईमेल आईडी। ठीक है, तो यहाँ पे ईमेल आईडी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे नीचे चेंज का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही चेंज का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उस रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। जैसे मैं रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ चुका है तो मैं फिल कर देता हूँ। Enter high security password fill करने के बाद डायरेक्टली कंफर्म पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करेंगे आपको देखिए ये इनवैलिड हाई सिक्योरिटी पासवर्ड दिखा रहा है, तो फिर से मैं डाल देता हूँ।
डालने के बाद फिर से कंफर्म करेंगे। जैसे ही कंफर्म करेंगे आपको ऐसा इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालना है और रीटाइप ईमेल एड्रेस डालना है। अगर दोनों बार डाल देंगे और डायरेक्टली ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो जाएगा। अभी मेरे को वेरीफाई नहीं करना है इसलिए नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इस तरह कीजिएगा तो आपका ऑलरेडी ईमेल आईडी वेरीफाई हो जाएगा और आसानी से ईमेल आईडी जोड़ सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कोई भी प्रॉब्लम हो तो comment.